उत्तराखंड के हल्द्वानी में बीते दिन पहली बार मातृशक्ति और महिला सशक्तिकरण को लेकर ईजा बैंणी महोत्सव की धूम रही। महोत्सव में जब लोक कलाकारों ने स्थानीय गीतों की प्रस्तुति दी तो लोग भाव विभोर हो गए। यही नहीं, पहाड़ का छोलिया लोक नृत्य भी आकर्षण का केंद्र रहा। इस दौरान ईजा बेड़ी नारा लगाती बालिकाओं का जोश भी देखने लायक था। बता दें कि जिला प्रशासन लंबे समय से इस कार्यक्रम की तैयारी में जुटा हुआ था। इस महोत्सव में उत्तराखंड की लोक कला और लोक संस्कृति की सुंदर झलक भी देखने को मिली। साथ ही महोत्सव में प्रसिद्ध उत्पादों के स्टॉल भी लगाए गए। कार्यक्रम में उत्तराखंड के सीएम पुष्कर सिंह धामी और जिले की प्रभारी मंत्री रेखा आर्य भी मौजूद रहीं। वहीं महोत्सव में पहुँचे सूबे के सीएम पुष्कर सिंह धामी ने महिलाओं पर पुष्प वर्षा की। इसके साथ ही बैणी सेना और पर्यावरण मित्रों के साथ तस्वीरें भी खिंचवाईं। यही नहीं, कार्यक्रम में सीएम ने नैनीताल जिले के लिए 713 करोड़ की लागत के विकास योजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास भी किया।
आज जो है ये कई हज़ार करोड़ की योजनाएँ हैं और निश्चित रूप से ये सारी योजनाएँ जो है हमारी आज जहाँ नैनीताल जनपद को उसी के साथ प्रदेश को भी विकास का एक नया रास्ता और राज्य को आगे बढ़ाने का काम।
वहीं महोत्सव में लगाए गए स्टॉल का भी सीएम ने निरीक्षण किया, साथ ही कन्या पूजन भी किया। इस दौरान सीएम ने कहा कि आज महिलाएँ हर क्षेत्र में आगे बढ़ रही हैं।
हमारे राज्य के अंदर आज हमारी जो मातृशक्ति है वो बहुत तेज़ी से हर क्षेत्र में काम कर रही है, स्वयं सहायता समूह के माध्यम से, स्थानीय उत्पाद बनाने के माध्यम से, और जहां वो स्वयं उत्पाद बना रही हैं उसके साथ अनेक अनेक लोगों को रोज़गार देने का भी काम कर रही है। ईजा बैंणी महोत्सव हमारी जो मातृशक्ति है उसको प्रोत्साहन देने के लिए, उनके उत्थान के लिए, उनको एक स्थान मिले, एक अच्छा विपणन का उनके लिए बाज़ार मिले और हमारे जो उत्पाद हैं उनको अब राष्ट्रीय नहीं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहचान मिले, उसके लिए हम बहुत जल्दी हमारी हमारे मंत्रिमंडल ने हमने फैसला कर लिया है कि हम एक बड़ा आ, कोई नाम लेकर, जिसको कि हिमालय हाउस जैसा कोई नाम लेंगे, उस नाम के अंतर्गत सारे इस प्रोडक्टों को लाएंगे और उसकी अच्छी ब्रांडिंग करेंगे, जिससे कि सबको एक अच्छा बाज़ार मिलेगा और उनके जो उत्पाद हैं वो आसानी से बाज़ार को उपलब्ध हो पाएंगे, उनको भी अच्छी उनकी आजीविका बढ़ेगी, व्यापार बढ़ेगा।
ईजा बैंणी महोत्सव में सीएम धामी ने 10 महिलाओं को भी सम्मानित किया गया। इसमें उत्तराखंड की एपन कला को आगे बढ़ा रही मीनाक्षी भी शामिल हैं। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री के हाथों सम्मान पाकर वो बेहद खुश हैं।
मुझे बहुत खुशी है कि आज ऐपण कला के संरक्षण और संवर्धन के लिए पुरस्कार यहाँ पे दिया गया और ये पुरस्कार सिर्फ मेरा ही नहीं, हमारी पूरी मीनाकृति टीम और यहाँ उत्तराखंड की सारी की सारी मातृशक्तियों का है, जिनके बदौलत आज पीढ़ी दर पीढ़ी लोक कला आगे बढ़ी है और हम जो नई पीढ़ी है, युवा पीढ़ी है, उनको भी इस चीज़ से ऐपण को हम लोग रोजगार से जोड़ के महिलाओं को जो एक रोजगार प्रदान कर पा रहे हैं, इसके लिए हमें ये पुरस्कार मिला, बहुत ज़्यादा खुशी है। धन्यवाद।
Punjab Kesari टीवी के लिए हल्द्वानी से तारा जोशी की रिपोर्ट।